अज हम जानेंगे कि happiness index यह एक्षिल में होता क्या है और इस पे सारी दुनिया की निगाहें क्यों होती है अगर आप बात करोगे कि किसी देश की जनता कैसी है या फिर उदेश कैसा है तो happiness index यह सबसे पहले priority आता है कि उस देश की जनता खुश है या नहीं है अगर आप बात क देश जादा खुश है in terms of various factors होते हैं जिससे इसको जर्च किया जाता है तो आज हम यहीं जानेंगे तो लेट्स बेगिन दर वीडियो तो जानते हैं कि what is happiness index लेक्स पैसे के लिए तो यह जो वर्ल हैपिनेस रिपोर्ट एक पॉब्लिकेशन है जो उनाइट नेशन सस्टेनेबल डेवल्मेंट सॉलुशन नेटवर्क हर साल निकालता है इस रिपोर्ट में दुनिया भर के तमाम देशों के यानि हर एक देशों की happiness index की रेंकिंग्स होती है देखें यहां पर लिखा हुआ है इट कंटेंस आर्टिकल्स और रैंकिंग्स ऑफ नैशनल हैपिनेस की कौन सा देश कितना खूश है उनकी जनता कितनी खूश है बेस्ट ऑन कुछ रेटिंग्स होती है जो उनका लाइफ एक्टर डिसाइड करते है उस कि फिनलैंड जो है यह पिछले पांच सालों से यानि फाइफ टाइमस इन रो यह किताब जित चुका यान फर्स पे ही है अभी तक अब इंडिया की क्या रैंक है इस वर्ल्ड हैपिनेस इंडेक्स रिपोर्ट में जो यूएन के द्वारा पब्लिश किया गया है आप देख को प्लिश का की इसक प्लिश से इसक करेंगे हम इसको मेंतल के कहेंगे मेंटल के अछ सकता है मैं चुप यानिकी वग्त को संतुलन संतुली तरकते हैं लोग या फिर फ्लकसिंडी है इसको कैसे अव। तो यह सब चीजे हम आज देखने वाले हैं उसके बाद lifelong learning या फिर यू कहें तो education उस country का education system कैसा है या फिर उस country में lifelong learning term कैसी है what is the format of education तो यह सब discuss करेंगे उसके बाद arts and culture उस देश का culture कैसा है arts कैसा है या फिर बच्चों को कैसे motivate किया जाता है इन सब चीजों में भाग लेन social activity कैसी है उनकी तो यह सब हम arts and culture में देखेंगे उसके बाद community उस देश की community कैसी है जाने ज्यादा diversity है तो क्या उनमें unification है क्या united है क्या जैसे कि आपको बता है कि इंडिया is a diversity a huge diversity so like our constitution is the main pillar which makes us united तो क्या अभी भी फिलाल are we united or not so that is a factor which measures happiness index उसके बादा social support like protest होते हैं तो उ इस तरह का role play play करते हैं या फिर what is the social support social support in the sense we can take it as a political view also and it is a like our personal view also like your relations कैसे है with your family or with your relatives so that is comes under the social support then our environment like pollution कैसा है greenery कैसी है देश की या फिर what are the steps or what are the motifs that government is taking to break the obstacles of environment तो वो सब हम environment में देखेंगे तो वो सब हम देखेंगे तो governance कैसी है तो governance कैसी है इसका एक factor GDP पे भी देखा जाता है तो like it's a democracy और which type of like what type of system is that country running through is there complete freedom in the country or not या फिर क्या government से लोग खुश है या नहीं है या opposition का क्या rule है तो यह सारी चीज़े हम government में देखेंगे उसके बास standard of living is standard of living in the sense कि आपके पिताजी जो है वो like 500 rupees कमाते थे उनके 20s में अभी आप अ is there any standard of living change in your family या फिर आप पांच साल भी देखो अगले या फिर जब elections next five years में आएंगे या फिर दोजर चोवीस में तो क्या 2019 से 2014 तक 2000 sorry 2024 तक आप में कोई इंप्रुमेंट हुआ है या कि आफिस standard of living improve हुई है या आप like मैंने एक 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 यूद आप आपून मोबाल लेकिन वह ले नहीं पाता है तो 10 years रहता है या या फिर वैसल्ग है है या फिर कोई काम में like work like offices में workplaces में कैसे trade किया जाता है या फिर कोई जाधा burden तो नहीं है ना लोगों में या फिर government या private sectors में क्या फर्क है private sectors में इतना burden क्यों है तो यह सब सारी factors आज हम देखेंगे जो की happiness index को measure करते हैं तो दोस्तो firstly हम शुरू करते है satisfaction with life से इसको पहले समझेंगे कि यह किया है तो let's begin तो the happiness index जो है वो दो sections में बटा हुआ यहाँ पे तो अगर हम बात करें कि एक चीज होती है जिसको कहते है cantril ladder तो यह एक ladder टाइप चीज होती है जो मैं आपको दिखांगा थोड़े समय बात तो इसमें क्या होता है कि for the cantril ladder इसमें आप imagine करो कि एक ladder आपके सामने है और आप उसको climb करके उपर उपर जा रहे हो और जब आप उपर पहुँच जाते हो तो आपको एक beautiful scene दिखता है skyline या फिर कुछ भी एक beautiful view दिखता है वहाँ से तो यानि कि आप वहाँ पे संतूस्ट हो similarly when you're stuck at bottom आपको लगेगा कि आप कहीं पर खाई पर गिरे हो या फिर आप एकदम नीचे हो like you're stuck somewhere so that is the thing where in canteral ladder plays an important role तो जब भी आप उपर जाओगे ladder के सबसे top पे इसका मतलब आपकी जो life की possibility है वो सबसे best possible life है आपकी और जब आप नीचे रहोगे यहाँ पे तो that would be your worst possible life at the bottom of the ladder तो यह ladder अभी हम देखते है तो okay so this is the ladder as you can see तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सबसे ऊपर जो दिया गया है prospering, thriving, blooming, doing well तो यह सारे चीज़े आपके क्या होई goods होई यानि कि आपकी जनता जो है वो अच्छी happiness में जी रही है लेकिन आप अगर medium में रहो या कि neutral या फिर हम कहें कि यह downstairs ही जा रहा है तो just okay coping with the obstacles, struggling against the obstacles, suffering, depressed, hopeless तो यह सारे चीज़े जो है यह आपके sadness को दर्शाती है आपके people's sadness को दर्शाती है this is what a satisfaction with life denotes so in this way one can denote happiness index of countries and its people सो हम वापस आते हैं प्रीवेश स्लाइट पे तो the cantal ladder is an instrument to major your satisfaction with life जैसे कि मैंने कहां कि वो ladder जो है वो उसकी मदद स्याब अपनी satisfaction आपके life के साथ कैसी है वो major कर सकते है और बहुत सारे organizations जो है वो इसी का इस्तेमाल करते हैं ताकि आपको समझ में आए कि आप कहां पे खड़े हो life में कौन से स्टेप पे खड़े हो and they'll help you to climb the ladder ओके सो अन्दर सेक्शन थोड़ा सिमिलर है cantal ladder से वो भी आपके satisfaction with the life को denote करता है या फिर major करता है but वो और भी deep चला जाता है so without being satisfied with your life you cannot enjoy what it has to offer आप satisfied हो ही नहीं life से तो आप कुछ enjoy नहीं कर सकोगी suppose आप 10th में fail होगे और आपके पापा ने आपके आपको एक iPhone दे दिया अमान लीचे just just an example तो आप तो अपने examinations में fail हुए हो आपका वो एक sadness चल रहा है तो आपको जितना भी कोई गोल्ड दे या फिर कुछ दे आपको उसे खुछ नहीं होने वालो this is the I am talking about the principles if a person is greedy so he can be happy for that purpose but normally I am talking about this so हम next slide पे जाएंगे और देखेंगे अगला topic okay so here comes psychological well-being तो बहुत interesting है यह चीज आप अपने future के बारे में इतने नहीं सोचते है या फिर इतने नहीं goals plan करते है या फिर आपके पास कोई purpose नहीं है positivity रहने का फिर जीने का तो naturally आपका happiness कहीना कहीं सफर कर रहा है कहीना कहीं compromise करके आप जी रहे हो so this thing is called as mental psychological well-being so there is a quote your mental health is as important as your physical health physical health तो आपकी है ठीक लेकिन अगर आपकी mental health ठीक नहीं है COVID-19 आया जब बढ़ा pandemic आया इंडिया में ही नहीं पूरे दुनिया में लेकिन खास कर इंडिया में क्योंकि इंडिया has a high level of poverty as compared to its population okay so in this country where GDP per capita भी लोगों का इतना नहीं है तो इस समय pandemic के समय बहुत कुछ mental health से गुजर रहते लोग mental bad mental health से तो कुछ लोगोंने suicide तक कर लिया था और कुछ लोगोंने अपने jobs गवा दिये temporary jobs या फिर कोई भी permanent jobs भी गवा दिये तो बहुत से लोग इंडिया के बहु संक्यक लोग इस mental health से गुजर रहे थे और जैसे कि हमने देखा कि कुछ लोग जैसे कि UP से जो महारेस्टर में लोग आये थे काम करने तो वो लोग जब अपने state वापस रेटन कर रहे थे तो कुछ लोगों ने उनके मदद की तो there are people who are helping hands to you who provide resources for the people in need so their kindness वो भी इसमें calculate किया जाता है आपके mental health में तो everybody has experience in their life how pandemic has negatively impacted बट इससे हमें एक चीज़ क्लियर होती है कि ऐसे समय में अगर आप fulfilled हो अगर आप संतूस्थ हो अपने life से तो you can help others whenever you are fulfilled you are satisfied with your life you can help others you can be a helping hand this pandemic has started that तीसरी चीज़ पर चलेंगे हम वो है physical health अपने mental health देख लिया या फिर यू कहें तो psychological well-being अपने देख लिया लेकिन अब physical health पर ध्यान दिंगे हम तो दोस्तो physical health यह जो section है यह mental health section के बाद यह आता है तो जो से पिलेट्स जो है originator है पिलेट्स के पिलेट्स एक्सराइज रूटीन के उन्होंने कहा है कि physical fitness is the first request of happiness so यह बहुत important चीज़ है अगर आप happy हो और like physical fitness उस पर बहुत impact डालता है there's a lot of impact like suppose आपकी आपकी बूंस दर्द कर रहे हो अगर आप अपने parents से पूछोगे तो उनके बूंस दर्द करेंगे या फिर उनकी उनका headache होगा या फिर कुछ भी होगा तो that's a physical fitness उनकी नहीं है क्यो so there is no time to do exercises routines to make our fitness healthy so this is the one thing Joseph कहते है या आपने कही सुदा होगा कि आपके family members को कुछ better feel होगा जीम के बाद जीम आने के बाद या फिर exercise करने के बाद क्योंकि उनके brain में जो है वो mood soft हो जाता है और एक natural pain killer जैसा वो होता है so even practicing yoga अगर आपने आपके देखा होगा grandfather's or forefathers को या आप किसी TV में भी देखोगे तो जो भी yoga करते है their mind is so fresh okay there उनके उनके चेहरे पे अलग सी smile होती है so what is that smile that comes from your physical fitness physical health so that helps you in uplifting your mood besides the fact that it gives your muscles a good strength तो यह वी physical health इसके उपर इससे से भी हम happiness index को judge कर सकते है उसके बाद आता है time balance यानि कि वक्त का संतुलन यहाँ पर आप feature में देख रहे होंगे यह life है और यह work है तो life यानि क्या होता है कि आपकी जिंदगी वो किससे matter करते है आपके family members होंगे या फिर आपके दोस्त होंग या फिर आप कुछ enjoyment के लिए अपने benefit के लिए कुछ खेल रहे हो क्या आपको अपने खुशी के लिए कुछ कर रहे हो क्या उसके लिए आप समय निकाल रहे हो क्या so this everything comes in time balance so you are the main character in the story of your life यह Timothy correct जो author है और public speaker है उन्होंने कहा था यह perfect example है इसका उसके बाद it makes us realize कि आप अप आपने इतने सारे schedule में आप अपने लिये कितना time निकाल रहे हो या फिर आपने लाइफ के लिए कितना time निकाल रहे हो that is important so for example अगर आप classes attend कर रहे हो और आपने jobs में जा रहे हो yeah फिर आप सी business में चला रहे हो you business चला। तो आप जायदा आप कहा ठाम लोगे में तो आप अपने के लिए आप कहा ठाम निकाल झाल रहे हो तो आप यह तो आप अपने के लिए आप कहा ठाम निकाल हो खुत के लिए so that is a thing and in between this chaos how many time do you actually spend doing things that put a smile on your face this is a main thing so this is comes under the time balance उसके बाद दोस्तों हमने फिफ्ट और सिक्स पॉइंट को मर्ज कर दिया है जो कि लाइफ लनिंग आर्ट और कल्चर है या फिर यू कहें तो एजुकेशन तो यह सेक्षिन जो है बहुत सरे क्वेशन पैदा करता है जैसे कि मान लीजे आपकी नेबर चोटी लड़की है और वहां वो अफॉर्ड नहीं कर सकती जाना तो अबू नॉर्मली भी खेल नहीं सकती क्योंकि अपने जो मंचा होती है एक काम के प्रतिया फिर एक खेल के प्रतिया फिर जो कर दिकाना होता है उनके लिए तो बहुत सरे अबस्ताकल बीच में आते हैं जो उनको करने से रोकते है मान लीजे आपको इसा ने की बहुत हैल्फुल था कि मान लीजे कि यह सब्जेक्ट एकोनॉमिक्स था को कोलिज ने हम पे बर्दन डाल दिया कि आपको एकोनॉमिक्स 12 में लेना पड़ेगा मान लीजे तो दाट तो दाट सब्जेक्स कॉस्मी अ लॉट अट अटेंशन तो हुआ ही साथ में इस बहुत कुछ केसे होंगे आप आपके दूस्तों से भी आप उच सकते हो कि what was your dream before 10th and after 12th so they'll say I wanted to become this but I became this so this is the dissatisfaction to your happiness is happening in the country not in the country I guess but Indian education system is so poor कि India में जादा किसे आपको देगने को में लेंगे उसके बाद having opportunities to learn and do what you love is an important factor जैसे कि मुझे इंजिनेर बनना है तो मेरा उसके प्रतिच जादा ही कुछ संबंध है तो अगर मैं वह नहीं बनता हूं तो मेरी happiness happiness नहीं रहेगी वह sadness हो जाएगी लेकिन मेरे मन में हमेशा रहेगा कि मैं यार इंजिनेर नहीं बन पाया मैं य next is inclusion and belongingness is crucial to your well-being when you feel excluded अगर अपको लगता है कि आप अकेले पड़ गयो तो आपका happiness obviously decrease करेगा बहुत सरी तरीक उसे जैसे कि आप किसी certain group of people को identify करते हो और उनको proud है कि you belong to a culture that culture of that people like you white हो तो आपको लगता है कि I am white and my surroundings are white so I am superior so that is not the case so but belonging to one group does not mean कि दूसरे ethnicity या फिर दूसरे culture के लोगों के साथ हमें badly पेशाना है या फिर discriminate करना है so being discriminated against leaves a feeling of contempt like अगर आप देखो कि अगर प्राची इंशेंट इंडिया की बात कर रहा हूं मैं जब Brahmins का hold था पूरी इंडिया में तब शुद्रास जो थी या फिर हम कहें दल so that made them feel कि वो लोग कोई गुनेगार है उस वक्त की बात कर रहा हूं कि वो कोई गुनेगार है या फिर वो उनसे आगे नहीं जा सकते है या फिर वो उनका मकसद वही है करना so this all thing is makes a person anxious so मैं पहुत पास्ट का एग्जम्पल दिया but we'll talk about that issue in another video because that's a very long issue like people questions reservation thing and people also questions multiple factors belonging to a caste so उस पे भी हम वीडियो बनाएंगे ज़ले लेकिन फिलाल हम happiness पे आते हैं वापस so the next topic is community आपके देश की community कैसी है like the satisfaction with the life community is majored in two sections okay we'll see that so the final वेला वेला है जो community Aristotle बूलते है Greek philosopher अगर आपको पता होगे कि man is a social animal this is this everybody knows that so man is a social animal means connections होंगे बहुत सारे social life में अपने so connection with others of our kind is a basic survival need like आप अगर पचास साल किसी से बात ही ने कर होगे तो आपकी life बहुत बूरिंग हो जागे I don't think so कि आप survive भी कर पाओगे without anyone so that is the thing community community में लोग जो आपके around होते हैं या फिर ऐसे बहुत कुछ activities किये जा सकते हैं so that is a community community कितने active भी है यह भी देखा जाता है तो happiness index में क्या है कि आपके relations कैसे है या आपके इर्दगर्द जो लोग है उनके साथ अच्छे है या बुरे है या फिर आफ सबसे दूर वेभार करते हो या फिर बैड डे टॉक करते हो या फिर अच्छे से बात करते हो तो यह सब चीजे major किये जाते है और इससे हमें पता रखता है कि हमें अपने relationships हमारे neighbors के साथ अच्छे अच्छे relationships, trusting relationships important होते है तो this is the thing we learn in this thing, so community helps us to decide the happy next index, next is social support, the second section that majors community, community का ही एक second section है और इसको कहा जाता है social support, तो इसका एक separate section इसलिए है क्योंकि personal relationships जो होती है वो किसी भी इंसान को ब्रेक कर सकते है, आप गर आप देखों क अगर आपने Hollywood films देखे होंगे तो उसमें बहुत, अगर आप Netflix ही देखते हो, तो आगर आप देखोंगे कि foreign में सबका divorce ही होता है most of the time, like कोई लड़के का कहानी है Netflix तो उस लड़के के mom and dad हमेशा divorced रहेंगे, so this is the trend coming from western culture to our culture, so अगर हम इंडिया में भी देखें तो आजकल द and not the bad things, so उसके बात having a loving family, supportive friends and an understanding partner can dramatically affect your happiness, so this is the main important thing guys, so कुछ लोग बूलते हैं कि आप बड़े हो जाओगे और तो आप अपने अपको independent बूलने लगोगे या फिर तफ बन जाओगे, लेकि यह गलत होता है, ऐसे नहीं होता है, you always need a support from back, the feeling of being cared for, या फिर आप किसे से फ्यार क friends, तो उनका support and love चाहिए होता है, हमेशा, so this calculates, this helps to calculate the happiness of a country and its people, so social support plays an important role and I guess this is the main thing which should be counted in happiness, in counting happiness of a country, so the next is environment, environment plays an important role because the dirtier the feet, the happier the heart, किसे नहीं कहा है, तो this means कि जादा अगर आप जादा वक्त कुजाते हो, नाच्चर के साथ, नाचर के साथ, नाचर के साथ, नाचर के साथ, ना तो आपकी brain में कुछ happy hormones, को serotonine कहते है, वो spread हो जाता है, उसको boost मिल जाता है, तो आपने देंगा होगा, जब आप बखीचे में जाते हो, या फिर किसी garden में जाते हो, तो आपको happiness फिल होती है, अराम से आपका mood जो है ताजा हो जाता है, especially, अगर आप girls को देखो, women's को जाता है, because they are so related with nature, so even the, even men, if I talk about men, they will also feel energized in that case, तो इसके बहुत सारे benefits भी होते है, कहां जाते हैं, तो इसके बहुत सारे benefits भी होते हैं, कहां जाते हैं, आपकी आपकी आइसाइट भी होती है, आपकी senses भी अच्छे हो जाते हैं, so this feels relative in concept of nature, तो यह nature कैसे है, कैसे है, लोग कि करते हैं, I mean not waste, तो यह सब सारे चीजें environment में count होते हैं, तो अगर आपने देखा हो कि climate change हो रहा है, like कभी भी dark clouds आते हैं, या फिर degradation of environment की वज़े से, तो people less connect हो पाते हैं, nature के साथ, जादा gardens में जान ही पाते हैं, क्योंकि बारिश हो रही होते हैं, या फिर कभी भी बारिश ह होती है, कभी भी गर्मी शुरू हो आते हैं, तो this is imbalance of environment also causes issues in the counting of happiness, so the next is government, this is the most important factor of happiness of a country, तो government बहुत बड़ी होती है, लेकिन कभी कभी हमें लगता है कि government का हमारे life पे प्रभाव नहीं होता है, लेकिन yes guys, definitely आपके life पे government का प्रभाव पढ़ता ही है, अगर कल भी अगर कोई दूसरी party, ruling party बन जाए या फिर government में आ जाए तो भी आपके life में परिवर्तन होता ही रेता है, इस सथी कि आपके life में हमीश्चा से impact रहा है governance का, तो अगर आप tax पे करते हो, इन बावजूद इसके कि बहुत सरे laws है country में, और आप facility इंजॉय करते हो, from education, to income, to jobs, to entertainment and much more, all of your expects somehow navigates its way back to government, everything is related to government, so this shows us, सब कुछ government से related है, बहुत सारे तरीकों में अगर हम देखे, तो government, अपने people की stage तई करता है happiness के लिए, जहां दूसरों, like government की responsibility होती है, उनके citizens को secure and protect करना, उनकी opportunities को, और उनको खुश रखना, ये government का काम होता है, so happiness index में भी यही है, कि आपका trust कितना है, government में, क्या लोग सच में खुश है, नरेंद्रमुदी आई के बाद से, या फिर नहीं है, this is a normal example, I am taking from India, like our country, so this everything counts, आपका देश में corruption कैसा है, government में, government बूल रही है कि corruption नहीं है, लेकिन है भी या नहीं, how is it going, so उसके लिए string operations होते है, बहुत सारे, so everything happens to calculate the governance of country, so ये questions बह आपको आज भी और कहीं बार आपने देखा आगा कि protest होते हैं दुनिया घर में, तो protest की होते हैं, those protests really criticizes government और उनकी ranking डाउन कर देता है, country के happiness की, so this protest play an important role also, governments can create policies that prioritize the happiness of the people, ये बहुत में तो पूरून है, government को हमेशा policies बनाने चाहिए, जिससे चलते हैं, उनकी लोग खुश ह जाने कि government को हमेशा people के हक में, याने public favored opinions देने चाहिए, public favored policies निकान ले चाहिए, न कि just policy बना दी तो बना दी, that's not the thing, so we'll move next, so here comes standard of living guys, so standard of living बहुत simple है, like this widely used as a parameter, ये एक इसको GDP per capita में भी major करने के लिए जाना जाता है, like आगर आपकी GDP मान लीजे कि 3 trillion है, ठीक है, 3 trillion economy है एक व्यक्ति आपकी पर capita याने पर व्यक्ति कितना कमाता है, तो वो होगा कुछ 5,000 रुपीज, so this is very less, this is very less, in America it might be somewhere, if I'm not wrong, I'm just giving an example, I may be wrong, sorry, suppose 1800 dollars है, so 1800 dollars है, so much, like it's so much in Indian currency, okay, so ये इतना पर capita कमाते है, like per every, each and every person of the country on average, okay, not like कि आप सच में पाच चाहिर कमाते हो, on average, एक व इतना कमाता है, so this is a gross domestic product per capita, जापी GDP per capita हम कहते है इसको, तो इसको भी major किया जाता है, standard of living कहते है, तो इससे overall हमें happiness कैसी है, उदेश की पता लगती है, like suppose अगर आप US का भी example होगे न, उनका GDP per capita तो अच्छा है, लेकिन लोग ही खुश नहीं है, क्योंकि लोगों के कोई और जो उनको खुश नहीं रख रहे, so this is also a thing की economic prosperity आपके कुछ काम की नहीं है, कि आपके लोग ही खुश नहीं है, कुछ policies के ते है, so this is also one of the thing which comes under governments and the standard of living, so next day guys work, like a burden of things like we talk about the work system of India is really really poor, like private sector I am talking about is really poor guys, because some people रोज काम पे जाते हैं, लेकिन वो घर खाना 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 रेते हैं, औ और फिर आते तो है, 11 बजे सबस सुबह 9 बजे जाते हैं, फिर रात के 11 या 10 बजे आते हैं, फिर खाते हैं, और फिर सुबह उटके चले जाते हैं, तो this is not because of that people's fault, it's not because की काम पे जार रहे, उसका fault है, he has to do to earn a living, okay, he has kids, he has many things to look around, तो वो क्या कर रहा है, वो अपने को क्या करना चाहिए, एक solution है, जो फूरे दुनिया में लागे है, कि minimum salary जो है, इसका कुछ एक ताय करना चाहिए, कि minimum salary किसी भी person को, और minimum hours, minimum or maximum, maximum hours जो है, वो रखने चाहिए, government को, कि maximum आप 12 hours के जादा, या फिर 10 hours के जादा, आप किसी employee को नहीं रख सकते हैं, दोनों sectors में जो है, private also, and even the government also, so this should be a policies which government should implement, but this also affects your happiness, guys, like working 8 to 10 hours a day, without liking, what do affects your happiness is negatively, so this is the thing that your people are unhappy, guys, so if we talk about work-life balance, then time balance section, we have seen that time balance, so this is somewhat related to it, so like in distressed, they feel distressed, because of out of balance, so this, this somewhere, you know, decreases your happiness, and your country's happiness also initially, so mind, if a student is attending lecture or internship, it's very difficult for him to, you know, take a spare time for himself, to play games, or enjoy with his friends, or social life, or family, so this is all the burden that we have, so there is an education system problem also, and there is a work system government problem also, so this is happening overall in every country except the developed ones, but in India, India, this is a huge issue, so if you think, if you think, if you think, India's rank, then what rank would be India, so what rank would be, so you can see, how many problems are, and I don't think so, and I don't think so, that any problem, India, number one, in terms of solutions, in terms of number one, like I don't think so, any problem, if I am not wrong, that any problem, if I am not wrong, if you look at any problem, if you look at psychological well-being, physical health, time balance, education, education, maybe in future, it can be, in education, but I don't think so, right now, we are anywhere, up in this thing, so, friends, India's rank, according to 2022, is around 136, guys, yes, it's 136, और कहां जाता है कि 2021 में इंडिया की राइंग 139 थी, तो 139 से, वो अभी इंप्रूव होके, 136 हो गई है, so the lesser you go, the more your people are happy, okay, so ऐसे जाते है, ठीक है, तो सपोस्जिए 200 है, तो ऐसे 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 जाना है आपको 1 तक, तो 1 पर कौन है, 1 पर है Finland, okay, 1 पर है Finland, जिसके आपने या पर देखा अफगनिस्तान जो है, वो सबसे अनहापिएस कंट्री है, जैसे कि आपने देखा होगा कि तालिबान का वहाँ पर आकरमन हुआ है, तो लाइक इस गॉन that way of the country, like the administration is gone, everything democracy is gone. So, it is 146 तो इंडियान के तो अभी फिलाल्ड प्रोब्लम क्या है नेप्लीमें लेक्प्लमिक है, एक्स्रीमिस्स प्लिशी चोहा, गॉर्मनेंस इसीव है, ना 2 प्रोजमिक्टान है, और को किन आफ़ोजोन में कोई नही नहीं है, वर्क बडर्न है, वहुते ज़ित हैं कि अधिक एखे विडियोंगे आविए यह आप यह झापनीच ताफ प्लेख्ट पीज विछ नहीं दो इंग प्राइल्स झापनीच वाल्ट इव प्रफटीजियश्ट को जीए टॉट इस रधेश चिनिग फ Dáनों को अपने हैं झाल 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 झाल